गुड इवनिंग फ्रेंड, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education Palampur में। आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक है himachal pradesh मंत्रिमंडल। इस वीडियो में आपको himachal pradesh कैबिनेट मिनिस्टर आपको ट्रिक वाइज याद करवाए जाएंगे। हिमाचल एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इस वीडियो में आपको मंत्रिमंडल के जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट बनते हैं, उनसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, वो आपको कंप्लीट डिटेल के साथ बताए जाएंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो Vijaypath Defence Education को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। सो फर्स्ट है हमारा हिमाचल के मुख्यमंत्री। तो हिमाचल के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है जयराम ठाकुर। तो जयराम ठाकुर जो हैं वो हिमाचल के मुख्यमंत्री हैं। पहली बार ये मुख्यमंत्री बने हैं हिमाचल के और ये बिलोंग करते हैं डिस्ट्रिक्ट मंडी से। नेक्स्ट जो है वो है हमारे राज्यपाल मतलब कि गवर्नर, और उनका नाम है बंडारू दत्तात्रेय। तो बंडारू दत्तात्रेय जो हैं वो वर्तमान में हिमाचल के गवर्नर हैं। नेक्स्ट बात करते हैं himachal pradesh के विधानसभा अध्यक्ष मतलब कि स्पीकर, तो वो वर्तमान में हैं विपिन सिंह परमार। विपिन सिंह परमार की बात करते हैं तो ये डिस्ट्रिक्ट Kangra के सुलह विधानसभा क्षेत्र से संबंध रखते हैं और विधानसभा अध्यक्ष की सीट से पहले जो थे ये himachal pradesh कैबिनेट में हेल्थ मिनिस्टर रह चुके हैं। बात करते हैं कि इनसे पहले विधानसभा अध्यक्ष कौन थे, तो उनका नाम था राजीव बिंदल। तो राजीव बिंदल जो थे वो विपिन सिंह परमार जिसे पूर्व के विधानसभा अध्यक्ष थे और उसके बाद जो है वो उनको himachal pradesh बीजेपी का अध्यक्ष बनाया गया था। नेक्स्ट जो है वो है हमारे विधानसभा उपाध्यक्ष मतलब कि डिप्टी स्पीकर, तो वो हैं वर्तमान में हंसराज। नेक्स्ट है हमारे लोकसभा और राज्यसभा सीटें। तो himachal pradesh में जो हैं वो टोटल चार लोकसभा की सीटें हैं और सबसे पहले है Kangra चंबा में, वो हैं हमारे किशन कपूर, मंडी में हैं रामस्वरूप शर्मा, शिमला से हैं सुरेश कश्यप और हमीरपुर से हैं अनुराग ठाकुर। तो ये चार सीटें जो हैं वो चारों की चारें बीजेपी को ही इस बार मिली हैं। और अनुराग ठाकुर जी से एक इम्पोर्टेंट फैक्ट बनता है। अनुराग ठाकुर जो हैं ये हमारी सेंटर गवर्नमेंट में राज्य वित्त मंत्री हैं और इससे पहले ये पूर्व में बीसीसीआई के अध्यक्ष भी रह चुके हैं और इनके जो पिताजी हैं प्रोफेसर प्रेम कुमार धूमल, वो दो बार हिमाचल के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट ये फैक्ट यहाँ से बनता है। नेक्स्ट बात करते हैं राज्यसभा सदस्य की। तो हिमाचल में जो हैं वो टोटल तीन राज्यसभा सीटें हैं। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि टोटल इंडिया की कितनी राज्यसभा सीटें हैं। तो सबसे पहले जो हैं वो इंदु गोस्वामी हैं, नेक्स्ट आनंद शर्मा और थर्ड वन है जेपी नड्डा। तो इंदु गोस्वामी जी की बात करते हैं, इनको जो है वो अभी हाल में ही राज्यसभा की सीट मिली है अप्रैल 2020 में। अप्रैल 2020 में जो है वो इनको राज्यसभा की सीट मिली है। इससे पहले इस सीट पे थी Kangra से विप्लव ठाकुर, जो कि राज्यसभा सदस्य थी, और उनके बाद जो है वो इंदु गोस्वामी जी को राज्यसभा की सीट मिली है। नेक्स्ट जो है आनंद शर्मा, ये जो हैं ये कांग्रेस से बिलोंग करते हैं। और नेक्स्ट जो जेपी नड्डा जी हैं, इनसे काफ़ी इम्पोर्टेंट फैक्ट बनता है, क्योंकि विश्व की जो सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी है वो है हमारी बीजेपी, जो कि भारत की भी सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी है। उसके ये अध्यक्ष हैं और बिलोंग करते हैं ये himachal pradesh से। हिमाचल के ज़िला बिलासपुर से जो हैं वो जेपी नड्डा जी बिलोंग करते हैं। और विश्व की जो सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी है हमारी भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, उसके जो हैं ये अध्यक्ष हैं। सो नेक्स्ट बात करते हैं अब हमारे himachal pradesh कैबिनेट मिनिस्टर की, जो कि आपको ट्रिक वाइज लर्न करवाने हैं। सो सबसे पहले हैं हमारे महेंद्र सिंह। महेंद्र सिंह जी को जो है वो सिंचाई, बागवानी और सैनिक कल्याण मंत्रालय जो है वो दिया गया है। आपको याद कैसे रखना है मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूँ। महेंद्र सिंह, सो आपको एक नाम पता है महेंद्र सिंह धोनी, काफ़ी इजी आपको लगा है महेंद्र सिंह धोनी, तो उसमें एक वर्ड आ रहा है धोनी। तो महेंद्र सिंह धोनी क्या करते हैं, धोते हैं। क्या धोते हैं वो? अगर कपड़े धोते हैं। महेंद्र सिंह धोनी क्या करते हैं, धोते हैं, बॉलों को धोते हैं, क्रिकेट वो खेलते हैं, बॉल धोते हैं। खुद क्या है वो एक सैनिक हैं, तो यहाँ से हो जाएगा सैनिक कल्याण। और वो धोते हैं मतलब कि बॉलर जो उनको बॉल करवा रहा है उसके ऊपर सिक्स फोर्स वो लगाते हैं, उनको धोते हैं। तो धोने से मतलब आपको धोना, तो अगर लोकल लैंग्वेज में बात करेंगे धोना, अगर आपने किसी चीज़ को है, कपड़ों को धोना है तो आपको पानी की ज़रूरत पड़ेगी। तो पानी का जो रिलेशन आएगा वो आएगा हमारा सिंचाई से। तो महेंद्र सिंह जी को जो है वो सिंचाई, बागवानी और सैनिक कल्याण मंत्रालय जो है वो दिया गया है। एक और बात आपको याद रखनी है, जो हमारा आईपीएच विभाग है, इरिगेशन एंड पब्लिक हेल्थ हमारा जो डिपार्टमेंट है, उसका जो है वो नया नाम रखा गया है और उसका नाम है जल शक्ति मंत्रालय। हिमाचल में जो है इसका एक नया नाम रखा गया है और ये है हमारा जल शक्ति विभाग। नेक्स्ट बात करते हैं सुरेश भारद्वाज। तो सुरेश भारद्वाज जी को जो है वो शिक्षा मंत्रालय दिया गया है। ये हमारे हिमाचल के Education मिनिस्टर हैं। इसको याद, इनको याद करने के लिए ट्रिक है सुरेश। सुरेश में एक वर्ड आ रहा है रेस। रेस जो है वो आपको जीतनी है। अगर आपको रेस जीतनी है तो आपके पास Education होनी चाहिए, आपके पास दिमाग होना चाहिए कि मैं ऐसा कौन सा तरीका लगाऊँ जिससे मैं दौड़ जो है, रेस जो है उसको मैं जीत सकूँ। तो मतलब आपको किसकी ज़रूरत है? आपको शिक्षा की ज़रूरत है। तो रेस, रेस से आपको शिक्षा की ज़रूरत है, तो रेस से सुरेश। तो सुरेश भारद्वाज जी जो हैं वो हमारे हिमाचल के शिक्षा मंत्री हैं। नेक्स्ट बात करते हैं विक्रम सिंह ठाकुर। तो विक्रम सिंह ठाकुर जो हैं वो हिमाचल के उद्योग मंत्री हैं, मतलब कि इंडस्ट्रीज़ मिनिस्टर हैं। तो विक्रम में जो है एक वर्ड आ रहा है और वो है हमारा क्रम। विक्रम में एक वर्ड है क्रम। क्रम का मतलब होता है सीरीज़ बाय सीरीज़, क्रम बाय क्रम, सीरीज़ बाय सीरीज़। तो कहाँ पे जो है वो क्रम बाय क्रम काम होता है, मतलब कि सीरियल बाय सीरियल काम होता है, वो हमारा होता है किसी फैक्ट्री में, किसी इंडस्ट्रीज़ में। वन बाय वन काम होता है, वहाँ पे एक प्रोडक्ट बन रहा है लाइन बाय लाइन, फिर सेकंड, फिर थर्ड। वैसे ही हमारा जो काम है वो फैक्ट्रियों में किया जाता है। तो क्रम बाय क्रम जो काम है वो हमारा होता है उद्योगों में। तो क्रम से हो जाएगा विक्रम। तो विक्रम सिंह जी को जो है वो दिया गया है उद्योग मंत्रालय। नेक्स्ट बात करते हैं सरवीन चौधरी। तो सरवीन चौधरी जी को जो है वो दिया गया है शहरी विकास मंत्रालय। ये हिमाचल की शहरी विकास मंत्री हैं और हिमाचल की एकमात्र जो लेडीज़ हैं जो कि हमारे himachal pradesh कैबिनेट मिनिस्टर हैं और उनका नाम है सरवीन चौधरी, जो कि डिस्ट्रिक्ट Kangra के शाहपुर विधानसभा से बिलोंग करती हैं। इसको आपको लर्न कैसे रखना है, यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है इनके नाम में सर। सर का मतलब होता है हेड। सर का मतलब होता है हेड। अब जो हमारा दिमाग है, हेड मतलब दिमाग, वो आपका कहाँ रहता है? वो शहर में रहता है। मतलब कि आप गांव में नहीं जाना चाहते, अब जो भी लोग हैं वो शहर की दुनिया में भागना चाहते हैं, गांव को छोड़ के शहर को वो भागना चाहते हैं। मतलब कि हमारा जो दिमाग है वो हमारा शहर की तरफ खींचा चला जा रहा है। मतलब कि सर, सर से हो जाएगा सरबीन और शहर की तरफ हो जाएगा मतलब कि शहरी विकास मंत्रालय। तो सरवीन चौधरी जी को जो है वो दिया गया है अर्बन डेवलपमेंट, मतलब कि शहरी विकास मंत्रालय जो है वो इनको दिया गया है। नेक्स्ट वन जो है वो है हमारे रामलाल मारकंडा।
रामलाल मारकंडा जी को जो है वो कृषि मंत्रालय दिया गया है। ये हिमाचल के कृषि मंत्री हैं, एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं हमारे ये। इनको आपने याद कैसे रखना है, यहाँ पे एक वर्ड है लाल और मारकंडा। लाल आपका एक वर्ड आ गया और दूसरा है कंडा। कंडा का मतलब होता है कांटा। अगर आप कृषि करते हैं तो आपको जो है वो कांटा लगने के चांसेस काफ़ी रहते हैं, क्योंकि अगर आप कनक का काम करते हैं, धान का काम करते हैं तो आपको कांटे लग सकते हैं और आपका काम से आपका जो चेहरा है वो कैसा हो जाता है, लाल लाल हो जाता है। मतलब जब आप कृषि करते हैं, कृषि करना इतना आसान काम नहीं है। जब आप कृषि करते हैं तो आपको कांटे लगने के चांसेस काफ़ी रहते हैं, मतलब कि कंडा, और आपका जो चेहरा है वो लाल लाल हो जाता है, क्योंकि धूप में भी काम करना पड़ता है, पूरा पूरा दिन काम करना पड़ता है, तो आपका चेहरा जो है वो लाल लाल हो जाता है। तो रामलाल मारकंडा का हो जाएगा कृषि मंत्रालय। ये जो हमारी ट्रिक्स हैं वो आपको सिर्फ को रिलेट करने के लिए हैं। अगर आप दो तीन बार ये वीडियो देखते हैं तो आपको चुटकियों में जो हैं वो आपको himachal pradesh कैबिनेट मिनिस्टर के नाम जो हैं वो आपको ईजिली लर्न हो जाएंगे। नेक्स्ट वन जो है वो है हमारे वीरेंद्र कंवर। वीरेंद्र कंवर जी को जो है वो ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्रालय दिया गया है। हिमाचल के रूरल डेवलपमेंट और पंचायती राज मिनिस्टर हैं ये। इसके लिए ट्रिक है, इनके नाम से ही जो है वो मैंने लगभग सारी ट्रिकें बनाई हैं। इनके नाम में एक वर्ड है कंवर। कंवर से हम क्या कर देंगे, कुंवर। कंवर से हो जाएगा हमारा कुंवर। कुंवर किसको बोला जाता है? कुंवर बोला जाता है जो आपके फैमिली का हेड है। कुंवर मतलब कि राजा महाराजा, उसको कुंवर बोला जाता है, आपकी फैमिली का हेड है। तो हमारे गांव का जो हेड है वो कहाँ आपको मिलेगा? वो आपको मिलेगा पंचायत में, और वही आपका क्या करेगा, गांव का विकास करेगा। कुंवर, कुंवर से हो जाएगा हमारा कि जो हमारा पंचायत में बैठता है, जो लोग हमारे पंचायत में बैठते हैं वो हमारे गांव के हेड होते हैं, जिनको हम प्रधान बोलते हैं, और यही हमारे गांव का क्या करते हैं, विकास करते हैं। तो वो क्या है, वहाँ के राजा हैं, मतलब कि कुंवर हैं। तो कुंवर से हो जाएगा कंवर। तो वीरेंद्र कंवर जी को जो है वो दिया गया है ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्रालय। काफ़ी इजी आपको ट्रिक लगेगी, दो तीन बार आप इसको ट्राई करेगा। नेक्स्ट वन है हमारा गोविंद सिंह। तो गोविंद सिंह ठाकुर जी को जो है वो वन विभाग, परिवहन और खेलकूद जो है वो इनको डिपार्टमेंट दिया गया है।
तो इनके नाम से भी, इनके नाम से ही हम एक ट्रिक बनाएंगे। गोविंद, गोविंद जो है वो भगवान कृष्ण का नाम माना जाता है। तो यहाँ से हम एक ट्रिक बनाएंगे। जो भगवान कृष्ण थे वो कहाँ रहते थे? मोस्टली वो जंगलों में ही रहते थे, गौओं को चराने के लिए ले जाते थे, घूमते रहते थे, मतलब कि परिवहन करते रहते थे, यहाँ वहाँ घूमते थे और खेलते रहते थे। मतलब कि तीनों ही खूबियाँ जो हैं वो भगवान कृष्ण में थीं। और भगवान कृष्ण का जो दूसरा नाम है वो है गोविंद। तो गोविंद सिंह ठाकुर जी को जो है वो himachal pradesh का वन विभाग, परिवहन और खेलकूद विभाग दिया गया है। नेक्स्ट वन बात करते हैं राजीव सेजल। तो राजीव सेजल जी को जो है वो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय दिया गया है, मतलब कि social justice and empowerment minister हैं ये हिमाचल के। तो इनके नाम से ही हम एक और ट्रिक बनाएंगे। राजीव में जो है वो एक वर्ड आ रहा है जीव। मैं यहाँ से रा जो है इनके नाम से काट देता हूँ, तो यहाँ पे एक वर्ड आया है जीव। अब जीव किसको बोलते हैं? जो हमारे पशु पक्षी हैं, इंसान हैं, उनको हम जीव बोलते हैं। लेकिन हम यहाँ पे बात करेंगे इंसानों को छोड़ के, मतलब कि पशु पक्षियों की, जानवरों की, उनको हम जीव बोलते हैं। तो उनको क्या चीज़ नहीं मिलती है? उनको जो है वो न्याय नहीं मिलता है। आपने देखा होगा कई बार जो है वो बस या गाड़ी से जो है वो हम वो गाय, पशु या कोई भी हमारा जानवर है वो उससे घायल हो जाता है, या फिर कई बार तो उनकी डेथ हो जाती है, तो उनको जो है वो कोई नहीं पूछता है, मतलब कि उनको न्याय नहीं मिलता है। जीवों को जो है वो न्याय नहीं मिलता है। तो जीवों से मतलब कि जीव से हो जाएगा राजीव और न्याय से हो जाएगा सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय। ये जितनी भी हमारी ट्रिक्स हैं वो आपको सिर्फ कोरिलेट करने के लिए हैं। दो या तीन बार अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ आपको ये ईजीली लर्न हो जाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं हम, कुछ वेकेंट सीटें हैं जो हमारी पहले भरी हुई थी लेकिन वर्तमान में जो हैं ये हमारी खाली हैं। सो, सबसे पहले है हमारा खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्रालय, जो कि पहले था किशन कपूर जी के पास। फिर इनको जो है वो लोकसभा की सीट मिल गई, इसलिए ये हमारी सीट जो है खाली है। नेक्स्ट वन बात करते हैं हमारा स्वास्थ्य मंत्री की। यहाँ पे थे विपिन सिंह परमार, लेकिन बाद में इसको जो है वो himachal pradesh विधानसभा अध्यक्ष बनाया गया था, इसीलिए स्वास्थ्य मंत्रालय की सीट भी जो है वो हमारी खाली है। नेक्स्ट वन जो है वो है हमारा ऊर्जा मंत्री।
तो ऊर्जा मंत्री जी की सीट जो है वो भी हमारी खाली है। पहले थे यहाँ पे अनिल शर्मा, लेकिन कुछ फैमिली इशू की वजह से जो है वो इनको अपनी सीट छोड़नी पड़ी थी। तो ये हमारी तीनों की तीनों सीटें जो हैं वो वर्तमान में खाली हैं और ये सारे के सारे जो तीन डिपार्टमेंट हैं वो हमारे सीएम साहब के पास होते हैं और वर्तमान में हिमाचल के सीएम हैं, मतलब कि मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर जी। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Vijaypath defence education YouTube channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।